अभी पाकिस्तान से ये वीडियो सामने आई है जिसमें लोग बड़े बड़े प्लास्टिक बैक्स में कुकिंग गैस ले जा रही है अब ओवेसली ये डेंजरस तो है क्योंकि एक छोटे से लीक से भी बड़ा एक्सिडेंट हो सकता है तो देखे पाकिस्तान एक एकोनोमिक क्राइसिस से जूज़ रहा है पाकिस्तान का इंफलेशन रेट 25% से भी उपर पोच गया है और क्योंकि पाकिस्तान गवर्मेंट पर 274 बिलियन डॉलर का डेप्ट है जो कि पाकिस्तान की GDP का 79% है तो वो भी आम लोगों की मदद नहीं कर पा रहे है और जहां पाकिस्तान चाइना के इंफलेशन पर डिपेंट था अब वो इंफलेशन भी कम हो चुका है तुकि पाकिस्तान के खुद कई प्रोब्लम से गुजर रहा है जिसकी वज़ा से पाकिस्तान में ओईल और फूड की कमी हो गई है सिलिंडर के दाम भी बहुत बढ़ गए है तो अब लोग के पास सिर्फ यही एक ओप्शन है गवर्मेंट ने इस चीज़ में बैन तो लगाया है लेकिन एक आम आदमी इस सिचुएशन में क्या करे